घटना के वक्त छात्राएं कक्षा में मौजूद थी। कक्षा के बाहर छिड़का मिर्च पाउडर। तीन छात्रों को जिला अस्पताल में कराया भर्ती। बच्चे अगर शरारत करें तो हम ना समझ या फिर नादान मानते हैं, लेकिन वही बच्चों के करतूत किसी बच्चे को अस्पताल तक पहुंचा दे तो क्या वो शरारत माफ करने लायक है? ऐसा ही एक मामला उत्तरी goa के बिचोलियम में से आया है। एक हायर सेकेंडरी स्कूल में ग्यारह छात्रों को गुरुवार को मिर्ची स्प्रे छिड़कने के कारण अस्पताल में भर्ती कराया गया। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने कहा कि छात्राओं के एक ग्रुप ने शरारत करते हुए मिर्ची स्प्रे का इस्तेमाल किया। अधिकारी ने बताया कि घटना के वक्त छात्राएं कक्षा के अंदर मौजूद थीं और स्कूल प्रबंधन से मिली शिकायत के अनुसार कुछ छात्रों को बेचैनी और सांस लेने में दिक्कत महसूस होने लगी। उन्होंने कहा कि ग्यारह छात्रों को शुरू में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेजा गया, उसमें से तीन को बाद में जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। घटना के बाद जिला अस्पताल पहुंचे विचोलियम के विधायक चंद्रकांत शेट्टी ने कहा कि सभी छात्रों की हालत स्थिर है। उन्होंने कहा कि दो को छोड़कर अधिकांश छात्रों को जल्द छुट्टी दे दी जाएगी। विधायक ने कहा, पुलिस को स्कूल प्रबंधन से घटना की जांच करने को कहा गया है। स्कूल प्रबंधन ने पुलिस को बताया कि वो पहले ही चार छात्रों को निलंबित कर चुका है। पुलिस ने कहा, स्कूल की आंतरिक समिति घटना की जांच कर रही है। वे एक रिपोर्ट तैयार करेंगे और उन लड़कों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे जिन्होंने लड़कियों पर स्प्रे छिड़का है। पुलिस के मुताबिक दोनों लड़कों के पेपर स्प्रे एक ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म से खरीदा था। अधिकारी ने कहा कि लगभग ग्यारह छात्रों को जलन और बेचैनी महसूस हो रही थी और उन्हें अस्पताल ले जाया गया। उनमें से कुछ को इलाज के बाद छुट्टी दे दी गई। उन्होंने कहा कि इसी तरह की एक घटना पहले भी इस स्कूल में हुई थी और दोनों लड़कों के खिलाफ कार्रवाई की गई थी। अधिकारी ने कहा कि दोनों घटनाओं के अपराधी अलग-अलग हैं। हम उपाय कर रहे हैं ताकि ऐसे मामले दोबारा ना हो। तो आज के इस रिपोर्ट में बस इतना ही और इसी तरह देखते रहिए Reporter Ji Goa. धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें।